जय माता दी। आप लोगों के लिए इस पंद्रह दिन में क्या आपके लिए संदेश है? आप जिन भी डिवाइन जी को मानते हैं, आप बिल्कुल प्रणाम कर सकते हैं। मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए व्यूअर्स के लिए क्या संदेश है? तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके लाइफ में किसी ऐसी बहुत ही स्पिरिचुअल महिला के द्वारा आपको कुछ गाइडेंस प्राप्त होंगे। उस गाइडेंस पर आप पूरी तरीके से ध्यान दीजिए, क्योंकि कहीं ना कहीं वो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। वो आपके लिए एक अपॉर्चुनिटी है। मेरे को मैं जैसे ही मेडिटेशन करके उठी, अभी भी मुझे ऐसा लग रहा है कि आप महसूस नहीं कर सकते। तो मैं ये रीडिंग आप लोगों के लिए बना रही हूँ। तो पूरी तरीके से डिवाइन ब्लेसिंग है और आप में से कुछ लोगों के लाइफ में एक बहुत ही डिजर्विंग पार्टनर आने वाले हैं आपके लाइफ में, आपके सोलमेट के रूप में। आप उनको स्टार्टिंग में पहचान नहीं पाएँगे, लेकिन वो आपके सोलमेट हो सकते हैं। और मुझे पूरी तरीके से ऐसा लग रहा है कुछ लोगों के लिए, कुछ लोगों के लिए कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि आपके लाइफ में जो भी कार्मिक हैं, जो भी कार्मिक सिचुएशंस हैं, वो आपके लाइफ से समाप्त होने वाले हैं। और इस मुझे ऐसा लग रहा है कि किसी भी प्रकार से तेरह, ये हो सकता है किसी भी तेर, तेरह तारीख को या किसी भी मतलब चार को, ये जो कार्मिक सिचुएशन है वो समाप्त हो सकते हैं आपके लाइफ से। और आपको पशु पक्षियों के लिए और मदर अर्थ के लिए, मदर गाया अर्थ के लिए आपको कुछ ना कुछ ज़रूर करना है। आप जब ये सारी चीज़ें करेंगे तो आपके लिए जो अपॉर्चुनिटी आने वाली है उसमें आपके लिए बाधाएँ नहीं होंगी, ठीक है। तो आपको पशु पक्षियों के लिए कुछ ना कुछ करना है। कुछ ना कुछ का मतलब थोड़ा सा भी आप कर सकते हैं, थोड़ा सा आप उनको अन्न पानी उनके लिए रख सकते हैं। और मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोग ऑलरेडी करते हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा, आप देखेंगे छोटी-छोटी जो ये चीज़ें हैं वो आपके लाइफ में आपके सोलमेट को और आपके जॉब अपॉर्चुनिटी को आपके तरफ बहुत ही अच्छे तरीके से जो है मतलब एक अट्रैक्ट करेंगी। और हम देख रहे हैं आ, कहीं ना कहीं मुझे देखिए यहाँ पर भी ऐसा नज़र आ रहा है, यहाँ पर भी कि जो भी जो भी तनाव है, जो भी अवसाद है, जिस भी प्रकार का आपके लाइफ में कार्मिक स्थिति है, उस पर कहीं ना कहीं टावर आने वाला है। हम दोनों कार्ड देख रहे हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है आप में से कुछ लोगों का डेट ऑफ बर्थ या तो तीन सोलह, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, तीन सोलह ग्यारह, या तो आपके बर्थ चार्ट में मतलब जब आप डेट ऑफ बर्थ को काउंट करेंगे आपका भाग्यांक हो सकता है, आपका मूलांक हो सकता है या आपके पार्टनर का मूलांक हो सकता है। अच्छा, मुझे ऐसा भी लग रहा है आप में से कुछ लोग, कुछ लोग मुझे ऐसा लग रहा है कि अग्नि तत्व के हैं, वो काफ़ी ज़्यादा क्रोध करते हैं। आपको अपने क्रोध पर थोड़ा सा जब आपको क्रोध आए तो आप जिन भी डिवाइन जी को आप मानते हैं बिल्कुल प्रेयर कीजिए और आप आधा गिलास ठंडा पानी पॉजिटिव अफर्मेशन के साथ पीजिए। जो जिन भी डिवाइन जी को आप मानते हैं उनको आप प्रणाम कीजिए और प्रेयर कीजिए और फिर उस पानी को आप पीजिए। और जब तक आप पानी पियेंगे और तब तक तो कम से कम आपका जो क्रोध है वो शांत रहेगा। उसके बाद आप, आपको ऐसा लगता है कि आप अपने क्रोध को किसी भी सिचुएशन से आप कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं तो आप वहाँ से शालीनता के साथ आप उठकर दूसरे रूम में जा सकते हैं, लेकिन आप अपने क्रोध को कंट्रोल कीजिए। मुझे ऐसा लग रहा है तो आपके लाइफ में काफ़ी सारी एक खुशियाँ, काफ़ी सारे प्रॉस्पेरिटी मुझे नज़र आ रहा है। जो रुकी हुई है, जो रुकी हुई चीज़ें हैं वो आपके लाइफ में तेज गति से बढ़ेंगी। और मुझे कुछ लोगों के लिए ऐसा लग रहा है, पता नहीं क्यों, कि आप में से कुछ लोग श्री हनुमान जी चालीसा का पाठ करते हैं, श्री हनुमान जी की शरण में हैं और मुझे अभी बिल्कुल ऐसा भी लग रहा है कुछ लोग बाबा नीम करोली जी के भी भक्त हैं और उनका भी आप या तो वीडियो देख सकते हैं। जब भी आपको ऐसा कुछ लगता है तो आप श्री हनुमान जी चालीसा का पाठ करें और बाबा जी का भी आप श्री चालीसा का पाठ आप कर सकते हैं या आप सुन सकते हैं किसी भी प्रकार से, क्योंकि जो उनकी जो पॉजिटिव एनर्जी है वो हम तक कहीं ना कहीं हम तक आती है, तभी हम इतने ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं और हमसे जो लाइट वर्क, जो अच्छे कार्य हैं, जो सोशल वर्क है वो होते हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा भी लग रहा है, मुझे ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों को इलेवन इलेवन नंबर थ्री है ना, थर्टी थ्री तीन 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 अंजल नंबर आपको रिपीटेशन में नज़र आ सकते हैं। और कुछ लोगों की जो नींद है वो तीन से पाँच के बीच में, आप लोगों में से कुछ लोगों की नींद तीन से पाँच के बीच में आ, खुल सकती है। और उसके बाद जब जब आपकी नींद खुल जाए तो आप बिल्कुल बहुत ही प्रेम से, बहुत ही अच्छे से आप प्रेयर कीजिए और आपके लाइफ में वैसे ही पॉजिटिव एनर्जी आपके लाइफ में आना स्टार्ट हो जाएंगी। और आपके लाइफ में, आपके पर्सनल लाइफ में और आपके प्रोफेशनल लाइफ में, दोनों में ही मुझे अपॉर्चुनिटी नज़र आ रही है। अब हम आपके लिए साईं बाबा जी का मार्गदर्शन लेंगे। बिल्कुल आप देख सकते हैं कि आपके लाइफ में एक अपॉर्चुनिटी तो आ ही रही है। मुझे ऐसा भी लग रहा है, देख लीजिए सब ठीक है आपके साथ। मुझे पता नहीं क्यों ऐसा लग भी रहा है कि आप में से कुछ लोग बहुत ज़्यादा मतलब अपने इष्ट देव जी को, अपने गुरुदेव जी को बहुत ज़्यादा मानते हैं। और रही बात मेरी आवाज़ की, तो यहाँ पर जब मैं बैठती हूँ आप लोगों के लिए ये चैनल मैसेज हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा हाई मतलब ये मेरी आवाज़ हो जाती है या तो बहुत ज़्यादा धीमी हो जाती है, कहीं ना कहीं एनर्जी वर्क है, आप लोग समझ रहे हैं, मैं इस पर कुछ भी नहीं कर सकती। आप लोगों के लिए कुछ गुड न्यूज़ आने वाले हैं, कुछ गिफ्ट आपको मिलने वाले हैं, किसी भी प्रकार की गिफ्ट आपको मिलने वाले हैं। आप लोग बिल्कुल पूरी तरीके से डिवाइन ब्लेसिंग में रहें। Take care.